ओम शांति। मेरा नाम अमिता सुपैया है। आ, मैं नगरोटा सेंटर से जुड़ी हुई हूँ। मुझे ज्ञान पे आए हुए आ, आज तकरीबन बारह साल हो गए हैं, बारह वर्ष हो गए हैं। और मैं एक गृहिणी के रूप में आ, अपने परिवार में रहती हूँ। मुझे जब मैं ज्ञान में नहीं आई हुई थी तो शायद मैं बहुत स्ट्रेस में रहती थी, क्योंकि देखिए एक जब बच्चे की शादी नहीं हुई होती है उसकी एक अलग लाइफ होती है, बट जब वो एक परिवार में, एक अलग परिवार में, अलग परिवेश में जब वो चली जाती है तो उसका रहन सहन, उसका जो एक पारिवारिक जो पिछला माहौल होता है वो छोड़ के वो सब कुछ आगे वो आती है। तो शायद एक अलग माहौल में आने की वजह से और एक डिफरेंट परिवेश की वजह से मैं काफ़ी स्ट्रेस में रहती थी। तो एक दिन बस ऐसे ही brahmakumaris का बोर्ड पढ़कर मैं कांटेक्ट करके दीदी से, सीमा दीदी से, जो सेंटर की इंचार्ज हैं, मैं यहाँ पे आई। उन्होंने मुझे सेवन डेज़ कोर्स के लिए बोला, तो धीरे धीरे करके वो मैंने सेवन डेज़ कोर्स छोटे छोटे इंस्टॉलमेंट्स में किया, क्योंकि परिवार ये सब छूट नहीं देता था। तो धीरे धीरे करके जैसे फिर मैंने जाना कि जो परिस्थितियाँ हैं, जो हमारे आसपास समस्याएं हैं, वो रहेंगी, वो चेंज होने वाली नहीं हैं। चेंज हम स्वयं अपने आप को कर सकते हैं। पहले मुझे लगता था कि जो भी समस्याएं हैं दूसरों ने पैदा करी हैं, दूसरों के व्यवहार की वजह से मैं अपने आप को हर्ट कर रही हूँ, तो मेरे को, मैं दूसरों को ब्लेम करती थी। बट जब यहाँ आई राज राजयोग मेडिटेशन मैंने सीखी, तो यहाँ पे मैंने पहला शब्द एक ही सीखा कि अपने को नहीं परिवर्तन, दूसरों को परिवर्तन नहीं करना है, अपने स्वयं को परिवर्तन कीजिए। फिर दीदी ने सिखाया हमें कि देखो जो आपके अंदर, जो आप अपने ऊपर फोकस करिए, आपके अंदर क्या टैलेंट है उस पर फोकस करिए, आप दूसरों के लिए क्या अच्छा कर सकते हैं उस पर फोकस करिए। ये नहीं कि दूसरा क्या कर रहा है आपके लिए, नहीं। आप जब आप खुश होंगे तो आप पूरे समाज को, पूरे परिवार को, हर किसी को आप खुश रख सकते हैं। आपका पहले खुश होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़ ये कि जब हम ये काम करें, जो भी हम दिनचर्या का काम करें, हम परिवार में रह के जो भी काम करें, किससे एनर्जी लें हम?
देखिए, आपको अपना काम करने के लिए किसी से तो एनर्जी लेनी पड़ेगी ना। जैसे हम एक फ़ोन को चार्ज करते हैं, उस पर बात करते हैं, पर उसकी जब डिली उसकी बैटरी जब डिप्लीट हो जाती है तो हम उसको लास्ट में चार्जिंग पे लगाते हैं। इसी तरह हमें अपनी दिनचर्या में काम करते हुए आपने ये देखना है कि हमें एनर्जी कहाँ से चाहिए, कहाँ से मिलेगी। वो एनर्जी मिलती है हमें परम पिता परमात्मा शिव बाबा से। आप उसको किसी भी नाम से पुकार लीजिए, वो निराकारी है। सेंटर में आके मुझे बहुत सारी चीज़ों का ज्ञान हुआ, दीदी का व्यवहार, सबसे मुझे brahmakumaris आश्रम का सबसे मुझे अच्छी चीज़ यही लगती है कि इनका जो प्यार है, इनका जो सद्भाव है दूसरों के लिए, वो बहुत ही अच्छा है। और सांस्कृतिक, देखिए, परमात्मा से जुड़ने के लिए एक सबसे अच्छा माध्यम है जो आपके अंदर कलाएं हैं वो आपको उस परमात्मा से जोड़ती हैं। और जिसको आप जो ये संगीत है, जो ये सांस्कृतिक दिनचर्या है, प्रोग्राम्स हैं, इससे आप परमात्मा से जुड़ते हैं। तो brahmakumaris में बहुत कुछ अच्छी चीज़ें हैं। यहाँ पे पर्सन टू पर्सन डीलिंग होती है। जैसे देखिए, आप कई गुरुओं के पास जाएंगे, आपकी मेरे जो पिछला परिवार था मायके का, तो वो भी कहीं गुरुओं से जुड़े हुए थे हम। तो फिर आगे जो मैं ससुराल में आई वो भी गुरुओं से जुड़े हुए थे। बट मैंने एक तीसरा ऑप्शन चुना brahmakumaris. अब उनमें और इनमें फ़र्क यही है कि यहाँ पे पर्सन टू पर्सन डीलिंग होती है brahmakumaris में, पर जो दूसरे आप गुरुओं के पास जाएंगे तो गुरु एक दूर बैठा हुआ है और आपको कोई समस्या है बट आप बात नहीं कर सकते उनसे। आप बस उसने जो सरमन दिया, उसने जो भाषण दिया, उसने जो सत्संग किया, आप उसी को सुन सकते हैं, बट आप अपने मन की बात नहीं बोल सकते। पर brahmakumaris में आने से आप अपने मन की बात अपनी जो सिस्टर्स बैठी हुई हैं सेंटर्स में, आप उनके साथ बोलिए, बताइए। सिस्टर्स आपको बहुत प्यार से, बहुत अच्छे से डील करेंगी, आपको बताएंगी अमृत वेला क्या होता है। जो नई यूथ है उनको अमृत वेले का नहीं पता। अमृत वेला करेंगे, पूरे एनर्जी लेंगे, आपका पूरी दिनचर्या बहुत अच्छे से जाएगी। तो इन्हीं थोड़े शब्दों के साथ मैं अपना आप, आप सभी का धन्यवाद करती हूँ कि पीयूष म्यूज़िक ने मुझे ये ऑप्शन दी। धन्यवाद।